हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं A to Z accounts Gyan. Friends, एक गुड न्यूज़ है, जैसा कि आप सबको पता था कि Pan Card को आधार कार्ड से लिंक करने की ड्यू डेट 31 दिसंबर 2019 थी, लेकिन अभी तक बहुत से लोगों ने अपने Pan Card को आधार से लिंक नहीं किया था। उनके लिए एक गुड न्यूज़ है। जी हाँ, Pan Card को आधार कार्ड से लिंक करने की ड्यू डेट को गवर्नमेंट ने एक्सटेंड कर दिया है। वो एक्सटेंडेड डेट क्या है, Income tax ऑफ इंडिया ने ट्वीट करके बताया है। The due date for linking of PAN with Aadhaar as specified under sub section two of section 139 A A of the Income Tax Act 1961 has been extended from 31st December 2019 to 31st March 2020. जी हाँ फ्रेंड्स, Pan Card को आधार से लिंक करने की जो ड्यू डेट 31 दिसंबर 2019 थी उसको एक्सटेंड करके 31 मार्च 2020 कर दिया है। जी हाँ, Pan Card को आधार से लिंक करने की ड्यू डेट को 3 महीने के लिए बढ़ा दिया है। Notification number 107 of 2019 dated 30 December 2019 issued by CBDT। जे उन पर्सन के लिए गुड न्यूज़ है जिन्होंने अभी तक अपने पैन को आधार से लिंक नहीं किया था, वो जल्दी से जल्दी अपने पैन को आधार कार्ड से लिंक कर लें। अगर आप ड्यू डेट तक अपने पैन को आधार से लिंक नहीं करते हैं तो आपका पैन नंबर जो है वो इनवैलिड हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये तो थी एक छोटी सी न्यूज़। वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। फ्रेंड्स, आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपने अपने पैन को आधार से लिंक कर लिया था या नहीं। फ्रेंड्स, ये वीडियो और लोगों के साथ भी शेयर करना ताकि और लोगों को भी इसकी जानकारी हो सके। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप वीडियो के नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल के आइकन पर क्लिक कर दें। इससे मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच जाएगी। मेरे चैनल पर आपको income tax, GST, busy accounting software और बेसिक नॉलेज की वीडियो मिलेंगी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।